तो Хलो दोस्तो मेरे एक्रोड वुडियो में आपको स्वागत हैं मैं आपका दोस्तव हसन ओनफुर्थ रिके से हैं दोस्तों में आप लोग बहुत लोग अच्छे से होंगे और खुशालों में जबर्दस्ट वीडियो होने वाली है कि किस तरह से जुआ सवुदिय के अंदर दुकान होती है कितने लोग काम करते कितने साल हो गया उनको क्या क्या काम करते वो सब पुरा इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा दोस्तों यह देखने से पहले चलते हैं नमास पढ़ना क्योंकि आज है जुमा जुमा की नमास के पढ़ेंगे इस लाद यह सब इतना सामान है आपको दिखाऊंगा ओके तो दोस्तों फानेल यार पहुझ गए हैं मस्जित नमास के लिए जाल देख रहे ह इस वक्त हम लोग जो है असरफिया पे हैं सरुदी अर्बाट जद्दा के अंदर यह है यह हमारे गहाँ वाले में जाना जाते हैं यह वजू इतर करेंगे जागा कुछूरत है या अच्छा है जबरबस्त है एक नवर ठीक है अब फिर मिलते हैं आपसे नमास के बाद यह भा तो फाइनले दोस्तों नमाज हो गया है खता ठीके आप दे सकते हैं मेरे फिची कितनी गर्दी यह जो है सब सामान मीं खरके केला बिग रा करी संतरा में खरके करी को सबस्क्राइब य est-ra दमाज के बास तो सस्ता भी रहता है है ज़ैसा ईगहाद टास्षा मिलता हैं किस तरह से गर्टी है आपower के नमाजवा सब्रें अभी चल रहे हैं हमारे गाहँवाले हैं हम लोग साथ नमाज पढ़ लिए अभी चल ले होडल में खाना खाएंगे वह जबर दस्त यार लेकिन इलाका जो है न अशर्फिया और दूसरा भाई तो भी नमाज पढ़ रहा है वो तो निकला है नहीं हम लोग छाओं में खड़े होते हैं तो दोस्तों छाओं में आ गये हैं वह आप पीछे देख रहे हैं कितनी करती हैं माश्याओल्ला यह नमाज के बाद यहाला है गजिद्धाद पोर दाएं बड़िए और बड़ें जो इसे बन्ड़ा है तो इदर भाई तोड़म तोड़ी शुरू चल भी रहा है कांभी हो रहा है वो बहुत पीछे आ रहा है और यह इह इदर कि गालियों की बीच से होते हिए है तरी वह बागया है लेकिन एक पिच्छा होते हैं मतले भई ये बोल नमाज पढ़के आ रहा भी हम सब साथ में आते हैं ठीक है ये कुछ ये कुछ कराउट है आप नमाज के बाद कितनी गर्दी होती आप देखें ठीक है ये एक मज़िद नहीं बहुत मज़िद है भी यहां पर हमारे गाड़ी कि दर इधर खड़ी है ये गाड़ी है अभी चल ले है और ये कुछ यहां का यहां रहा है तो फाइनल दोस्तों हम दे सकते हैं यह मेरे पीशे दोपा यह पूरा अपने दुकान का व्यू देख लें आप किस तरह से यह दुकान है यह अपने इंडिया के आप कैर्ला के दुकानों सविछे परिया के अंदर में यह देखो मैं आया हूं सामान लेना था दोस्त को सिम लेना था उसलिए जो है अभी उतर बात हो रही है स्यंट किस तरह से निकलना है ऐसे क्या करना है कि दोस्तों फाइनल यार सिंद्ध नहीं निकल पाया अब चल लें वापस क्योंकि इधर अभी नियम चेंज हो गया कि एक पुरूप के दोई सिंद्ध निकलेगा ठीकर निकालने के लिए दूसरे को चेंज करना पड़ेगा निपोड करना पड़ेगा ठीकि यह अपने इंड ठीक दोस्तों बस जादा नहीं दिखाऊंगों बस इतना दिखाता हूं फिर आगया सब चेंज हो गया यार मुरी खराब हो गया इतना दूर आने के ला फाइदा हो गया अगा दोस्तों वह दुकान जो थी पर्मनण हो जए इंडियन की है नहीं किरला की दूकान आठीकर न पूरा जो है ना मोबाइल के दूकाने हैं कपड़े के दूकाने हैं मिठा के दूकान यानि पूरी सॉपिंग के दूकान अब सबसे बड़ी बात यह दें जिसे बंबाइ वगएर में अपने दर फुट पाथ दूकान लगती है ना इस तरह से यहां पर भी जुकान लगती जिए इस दर भाई एक दम जो है फुट पाथ दूकान लग रहे हैं जो है धूल मिट्टी आंकों में घुश रहे हैं जो ले लो भाई पान तो फाइनली हो गया भाई यह सापिंग खतम सिम तो मिला नहीं अब फिर आना पड़ेगा है देखो फिर क्या करते हैं सिम कैसे यह रहा कुछ मार्कीट यहां पर अब चल लें भाई रूम पर ठीक है अगर अच्छा लगा हो तो बस प्यार दे दे अपना कमेंट कर दें फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए भाई धूब बहुत ज्यादा हो रही है ठीक है भाई जाए हिन जाए भाई